नमस्कार साथियों, आज हम लोग बात करेंगे मीराबाई चानू के बारे में और आप लोग अपने स्क्रीन के सामने उनकी पिक्चर भी देख रहे होंगे। आप लोगों को मालूम होगा कि अभी हाल ही में आपके कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 आयोजित किए जा रहे हैं और इसमें इन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया हुआ है, स्वर्ण पदक अपने नाम किया हुआ है, इसलिए ये चर्चा में बनी हुई है। तो इनके बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोग देख लेंगे, इनका पारिवारिक बैकग्राउंड देखेंगे और हम लोग इनका जो कैरियर है उस पर भी बात कर लेंगे और इन्हें कुछ सम्मान भी मिले हुए हैं, पुरस्कार भी मिले हुए हैं, उन्हें भी हम लोग देखेंगे। कुछ पिक्चर्स और आप लोग देख लीजिए, ये आप देखिए स्थिति आप समझ सकते हैं। और आजकल आप देख रहे हैं जो भी बड़ा काम कर रहे हैं, नाम कर रहे हैं देश का, वो मीडियम परिवार और गरीब परिवार के बच्चे ही आप देखिए कर रहे हैं। इनकी स्थिति आप लोग समझ सकते हैं यहाँ से। देखिए प्रधानमंत्री से मिल रही है। और आपको बता दूं कॉमनवेल्थ गेम्स हो या खिलाड़ी हो, इनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं हमेशा। और जब ये कॉमनवेल्थ खत्म गेम खत्म हो जाएंगे तो उनका हम लोग ओवरव्यू भी ले लेंगे, ठीक है। अब आप लोग कहेंगे कि कहाँ हो रहे हैं, किस शहर में हो रहे हैं, तो देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और इस पर देखेंगे तो ये हमारा प्यारा भारत है एशिया में। और यहाँ से आप लोग यूरोप जाइए और यूरोप में आप लोग यूनाइटेड किंगडम जाइए और इसकी राजधानी लंदन है। और यहाँ आप देखेंगे बर्मिंघम आप लोगों को देखने को मिलेगा, यही आयोजित किए जा रहे हैं, ठीक है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। इनका संबंध मणिपुर से है और ये आप देखिए पूर्वी भारत में आपको मणिपुर देखने को मिलेगा और इम्फाल इसकी राजधानी है मणिपुर की। क्या है? इम्फाल इसकी राजधानी है। अगर हम लोग मीराबाई चानू के जन्म की बात करें तो आप देखेंगे 8 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को मणिपुर राज्य के इम्फाल शहर में इनका जन्म हुआ था। इनके पिता का नाम साई कोह किटी मैतेई, इनके पिता का नाम, माँ का नाम साई कोह उगबी तोम्बी लीमा इनकी माता का नाम है। और आप देखेंगे साई कोह मीराबाई चानू ये अपना पूरा नाम लिखती है। और आप देखेंगे पूर्वी भारत में आप लोगों को इसी तरह के नाम देखने को मिलेंगे। हो सकता है कि आपको परेशानी हो रही हो लेने में, इनका उच्चारण करने में, लेकिन वहाँ के लोगों को ये बड़ा आसान रहता है। हमारे यहाँ सीता गीता इस तरह के नाम रखे जाते हैं, राम श्याम।
मीराबाई चानू आप देखेंगे बचपन से ही भारी भरकम सामान उठाने में माहिर थी और अपना घर चलाने के लिए जंगलों से भारी भरकम लकड़ियों के ढेर लाया करती थी। अगर आप लोगों ने ग्रामीण क्षेत्र से संबंध रखते होंगे और आप लोगों ने देखा होगा, वहाँ क्या करते हैं कि जो गांव की लड़कियाँ होती हैं, परिवार होते हैं, वो जंगलों से आप देखेंगे लकड़ियाँ बीनकर अपने घर जो भी खाना पकाने की बात होती है या बेच देती हैं उन लकड़ियों को, उससे अपना घर चलाते हैं। तो इन्होंने वो भी किया है। और आप देखेंगे ये एक बहुत ही नॉर्मल परिवार से निकली हुई है और इसीलिए आप देखिए जब इन इन्होंने अपना नाम जीता, एक तरह से गोल्ड मेडल जीते, रजत पदक जीते, तो आप देखिए इन्हों इन्हें जिन लोगों ने मदद की हुई थी उन्हें ढूंढ ढूंढ कर ये उनकी उन्हें सम्मान दे रही थी। फिर आप देखेंगे कि इनके पिता साई को किट्टी मेती अपना परिवार चलाने के लिए पीएचडी डिपार्टमेंट में काम करते थे और इनकी माँ भारतीय भारोत्तोलक मीराबाई चानू घर के कामकाज संभालने के अलावा एक दुकान भी चलाती है। और बचपन से मीराबाई चानू एक भारोत्तोलक खिलाड़ी ना बनकर एक तीरंदाज बनना चाहती थी, लेकिन कक्षा आठ की एक किताब को पढ़कर इनकी सारी जिंदगी बदल गई। और दरअसल उस किताब में भारत की पूर्व भारोत्तोलक खिलाड़ी कुंजरानी देवी था और जिन्होंने अब तक सबसे ज़्यादा पदक अपने नाम किए हुए भारत को जिताए हैं। अभी तक के इतिहास में कोई भी भारतीय महिला वेट लिफ्टर कुंजरानी के द्वारा जीते गए पदकों की बराबरी नहीं कर पाया है और बस यही से जन्म हुआ मीराबाई चानू के भारोत्तोलक खिलाड़ी बनने का सफर। अगर आप लोग देखें इनका शुरुआती सफर 2014 से 2016 के बीच, तो मीराबाई चानू ने साल 2014 से आप देखेंगे लगातार 48 किलोग्राम भार वर्ग में भारोत्तोलक खेलों में हिस्सा लेती रही है, यानी कि भार उठाने की बात हो रही है। हालांकि इसी साल 2014 में लोगों की नज़रों में वे तब आई जब उन्होंने राष्ट्रमंडल खेलों के पहले दिन ही अपने बेहतरीन प्रदर्शन की बदौलत 48 किलोग्राम भार वर्ग में सिल्वर मेडल जीता था, अपने नाम किया था। साल 2014 के राष्ट्रमंडल खेलों में भारत ने 15 स्वर्ण पदक, 30 रजत पदक और 19 कांस्य पदक अपने नाम किए थे। और साल 2016 में इन्होंने रियो ओलंपिक में भाग लिया और महिला 48 किलोग्राम भार वर्ग में अपनी जगह बनाने के बाद भी कोई पदक जीतने में नाकाम रही है। इसमें इन्होंने कोई पदक अपने नाम नहीं कर पाई। फिर आप देखेंगे कि 2017 से 2019 के बीच तो मीराबाई चानू ने साल 2017 में आयोजित हो रहे विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक यानी कि गोल्ड मेडल जीता था। और साल 2018 में ऑस्ट्रेलिया में आयोजित राष्ट्रमंडल खेल में इन्होंने हिस्सा लेकर इन्होंने महिलाओं के 48 किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक अपने नाम किया था। और साल 2019 में विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप में हिस्सा लेकर अपने जबरदस्त प्रदर्शन की बदौलत नए रिकॉर्ड इन्होंने स्थापित किए थे।
और फिर आप देखेंगे 2020 से अब तक के अगर हम लोग सफ़र की बात करें तो इन्होंने साल 2020 में senior national weight lifting championship में भाग लिया, जो साल 2019 में हुए विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप के मात्र चार महीने के बाद आयोजित किया गया था। और इन्होंने सीनियर नेशनल वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप में अपने ज़बरदस्त प्रदर्शन की बदौलत अपने पुराने रिकॉर्ड तोड़कर नए रिकॉर्ड स्थापित किए और स्वर्ण पदक अपने नाम किया और अपनी काबिलियत साबित उन्होंने की। फिर आप देखेंगे कि साल 2021 में उज्बेकिस्तान आयोजित एशिया एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप में इन्होंने भाग लिया, जो पिछले साल 2020 में आयोजित होनी थी, लेकिन आप देखेंगे कोरोना महामारी आ गई थी, उसकी उसके कारण 2021 में आयोजित की गई थी। और एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप में इन्होंने स्वर्ण पदक भारत की झोली में डाला और अपने देश का नाम ऊंचा किया। साल 2021 में आपने देखा होगा जापान टोक्यो शहर में आपके ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल भी हुए थे, ये भी 2020 में होने थे, लेकिन कोरोना महामारी के कारण नहीं हो पाए थे। तो इसमें आप देखेंगे उनचास किलोग्राम वर्ग में कुल 202 किलोग्राम यानी कि सतासी किलोग्राम और 115 किलोग्राम भार उठाते हुए भारत की तरफ से खेलते हुए इन्होंने भारोत्तोलन खेल में रजत पदक जीतकर भारत की झोली में पदक डाला था, तो ये भी याद रखिएगा। और मीराबाई चानू ने हाल ही में बर्मिंघम में हो रहे कॉमनवेल्थ कॉमनवेल्थ गेम्स में 2020 में भारत को पहला स्वर्ण पदक दिलाया है, गोल्ड मेडल। और उन्होंने वेट लिफ्टिंग में उनचास किलोग्राम भारत वर्ग में भार वर्ग में स्वर्ण पदक अपने नाम किया है। इसके अलावा मीराबाई ने राष्ट्रमंडल खेलों में नया इतिहास भी रचा है। इन्होंने स्नैच राउंड में सबसे ज़्यादा वजन उठाने का रिकॉर्ड भी बनाया है। और मीराबाई ने स्नैच राउंड में सबसे ज़्यादा अट्ठासी किलोग्राम वजन और क्लीन एंड जर्क राउंड में 133 किलोग्राम का वजन उठाया और टोटल मिलाकर 201 किलो केजी का वजन उठाया है। और आप देखिए कुछ अच्छा काम करते हो तो पुरस्कार मिलना स्वाभाविक सी बात होती है। तो आप देखेंगे 2018 में राष्ट्रमंडल खेलों में विश्व कीर्तिमान के साथ स्वर्ण जीतने पर मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने 15 लाख रुपए की नगद राशि भी देने की घोषणा की थी इन्हें। 2018 में इन्हें भारत सरकार ने पद्म श्री पुरस्कार दिया था। पद्म श्री आप लोगों ने सुना होगा, इन्हें पद्म श्री भी दिया गया था। और आप देखें पद्म श्री की बात करें तो पहली बार उन्नीस सौ चौवन में ये शुरू हुआ था, तो ये भी याद रखिएगा। और इन्हें राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया था, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। और ये आप देखिए खेल के क्षेत्र में दिया जाता है। और मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार इसका नाम बदल के कर दिया गया, अब आप सभी को मालूम भी होगा इसके बारे में। ये शुरू किया गया था उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में, ठीक है। और आप देखेंगे टोक्यो ओलंपिक 2021 में स्वर्ण पदक जीतने के बाद मणिपुर सरकार ने एक करोड़ रुपए की पुरस्कार राशि और सरकारी नौकरी देने की घोषणा भी की थी और मिली भी इन्हें। अगर हम लोग इनके कोच की बात करें यानी कि गुरु की बात करें एक तरह से, तो आप देखेंगे कि 1 मार्च उन्नीस सौ अड़सठ को मणिपुर के इम्फाल में जन्मी नमेई रकपम कुंजरानी देवी मीराबाई की कोच है और ये भारत की पूर्व महान भारोत्तोलक खिलाड़ी भी रह चुकी हैं और इस खेल में भारत के लिए सर्वाधिक मेडल जीतने वाली महिला खिलाड़ी भी है। और इन्होंने भारतीय पुलिस टीम का भी खेल खेल में नेतृत्व किया। और वर्तमान में आप देखेंगे मीराबाई को प्रशिक्षण देने के साथ साथ एक केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ में एक सहायक कमांडेंट के पद पर भी सेवाएं दे रही हैं। किसमें? सीआरपीएफ में, ठीक है। और देवी ने अभी तक आप देखेंगे 50 पदक भार, भारत के लिए जीते थे। और अगर सीआरपीएफ की बात करें तो आप देखेंगे कि 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस में इसकी स्थापना हुई थी, तो इस पर भी आप लोग याद रखा करिएगा। तो इस तरह से ये कहानी है किसकी? मीराबाई चानू की और उनकी गुरु की। और भी बताइए, किसी के बारे में बात करनी हो तो हम लोग कर लेंगे, और जैसे जैसे ये खेल बढ़ते जाएंगे हमें मालूम भी चलता रहेगा। और मीराबाई चानू आगे आने वाले समय में क्या करती है, किस तरह से इनका प्रदर्शन रहता है, इसके लिए सबसे अच्छी बात रहती है कि आप लोग कम से कम एक न्यूज़पेपर फॉलो करते रहा करिएगा, क्योंकि इनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आते रहते हैं। और वैसे भी मुझे लगता है कि एक सामान्य जानकारी होना चाहिए, हमारे देश के खिलाड़ी हैं, चर्चित व्यक्ति हैं, ठीक है।